Welcome to my channel Manorama Kaushal kitchen. और आज मैं आप सभी लोगों के लिए आलू गोभी की रसेदार सब्जी बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए मैंने ली है गोभी, टमाटर, आलू। इनको मैंने पहले ही कट करके अच्छी तरह से धुल लिया है और साथ में ली है हरी मटर। अब कुकर में डाला है सरसों का तेल और तेल गर्म होने के बाद मैं इसमें डालूँगी आलू और इन्हें फ्राई करूँगी। तो चार पाँच मिनट के लिए मैंने आलू को मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और इन्हें निकाल लूँगी। अब आलू को निकालने के बाद मैं इसमें डालूँगी गोभी। इसे भी दो तीन मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। आलू और गोभी को फ्राई कर लेने से सब्जी का टेस्ट अच्छा आता है। तो बीच-बीच में इसी तरह से चलाते हुए मैं इसे फ्राई करूँगी। और अब मैंने लिया है लहसुन, प्याज, अदरक और एक टमाटर का पेस्ट। अब लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ में ली है एक चम्मच कसूरी मेथी। अब गोभी भी फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं। और अब मैं इसे निकाल लूँगी। अब गोभी को निकालने के बाद उसी कुकर में मैंने थोड़ा सा तेल और लिया है मसाले को भुनने के लिए। तो अब मैं इसमें डालूँगी लहसुन और प्याज का पेस्ट। थोड़ी सी हल्दी मैंने इसमें पहले ही डाल दी है, लगभग दो चुटकी। इससे तेल की छींटें बाहर नहीं निकलेंगी। और टेस्ट के हिसाब से डाला है सादा नमक। अब मसाले को तीन चार मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए भुनूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छी तरह से भुन गया है।
तो अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा पेस्ट वाला पानी, ताकि मसाले कुकर में चिपके नहीं और जले नहीं। और अब आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब मैंने इसमें डाली है हरी मटर। अब मटर को मसाले में मिक्स करते हुए दो तीन मिनट के लिए चलाऊँगी। और अब मैं इसमें डालूँगी फ्राई किए हुए आलू, मिक्स करूँगी और साथ में डालूँगी टमाटर। अब दो तीन मिनट के लिए इसे इसी तरह से मिक्स करते हुए चलाऊँगी। और अब मैं इसमें डालूँगी गोभी। अब गोभी को मैं इसी में मिक्स करते हुए चलाऊँगी। आप देख सकते हैं। अब सभी सब्जियाँ मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। तो अब मैं इसमें डालूँगी पानी। पानी आप अपनी पसंद के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इतनी सब्जी में डेढ़ ग्लास पानी डाला है। अब सब्जी अच्छी तरह से मिक्स हो गई है और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच गरम मसाला और उसे भी मिक्स करूँगी। अब गरम मसाले को मिक्स करने के बाद मैं कुकर को बंद करके मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक रख दूँगी। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है।
तो कुकर को मैंने बंद करके दो सीटी आने तक फ्लेम पर रख दिया था और अब लगभग पाँच से सात मिनट बाद मैं कुकर को खोलूँगी और आप देख सकते हैं कि आलू गोभी की सब्ज़ी बनकर तैयार है। और डालूँगी कटी हुई हरी धनिया और इसे मिक्स करूँगी। दो सीटी आने के बाद आप फ्लेम को तुरंत बंद कर दें ताकि आपकी गोभी गले नहीं। और आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी कैसी बनी है। तो अब मैं इसे निकालूँगी इस बर्तन में। आप भी इस सब्ज़ी को एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और आप इसे अपनी मनपसंद रोटी, पराठे या फिर चावल के साथ में खा सकते हैं। अब गार्निशिंग के लिए डाली है कटी हुई हरी धनिया। तो आप सभी लोगों के लिए आलू गोभी की रसेदार सब्जी बनकर तैयार है। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।